तो जैसा कि TGT Social Science के लिए हम लोग प्रिपेयर कर रहे हैं, and it is not about DSSSB, NVS, KVS, EMRS। In fact Bihar में जो टीचिंग की जॉब आती है, उत्तर प्रदेश में जो सुपर टेट का टीचिंग का जॉब आता है, या फिर कोई भी और टीचिंग का जॉब आता है जहां पर social science as a subject है आपका, सभी जगह पर मेरा ये लेक्चर आपको काफी हेल्पफुल रहने वाला है। और खास करके जहां पर वर्ल्ड हिस्ट्री, इंडियन हिस्ट्री वगैरह है, मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री वगैरह है, तो आप मेरा पूरा प्लेलिस्ट देख सकते हो। ये एग्जाम में आपको मल्टीपल टाइम हेल्पफुल रहेगा, सो मच सो that कि आपको पेपर में डायरेक्ट क्वेश्चन भी वहां से देखने से, देखने के लिए मिल जाएगा। चैनल के प्लेलिस्ट में जाना है, TGT Social Science वाले प्लेलिस्ट में आप जाओगे तो इसके पहले मैंने Russian Revolution पर एक लेक्चर कवर किया था। ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन वाला ये जो पूरा सीरीज मैं अभी कराऊंगा, इसको सॉल्व करने से पहले ज्यादा इंपॉर्टेंट ये होता है कि ये समझना कि वो करना क्यों है। देखो यार, Russian Revolution तो एक बड़ा टॉपिक हो गया, रिवॉल्यूशन के टॉपिक तो बड़े होते हैं। मान लो फ्रेंच रिवॉल्यूशन है वो आधा घंटा एक घंटा, Russian Revolution आधा एक घंटा एक घंटा। इसी तरह कोई भी आप और टॉपिक हिस्ट्री में पढ़ रहे हो या फिर किसी भी और सब्जेक्ट में भी कोई टॉपिक आप पढ़ रहे हो, तो यूट्यूब पर टॉपिक को समझना आधा एक घंटा बैठकर वो बहुत आसान काम है और उसमें आपको देखकर महसूस भी होगा कि समझ में आ गया है। जैसे Russian Revolution, इसके पहले मैंने जितना कुछ भी एक्सप्लेन किया है, किसी को ऐसा नहीं है कि समझ में नहीं आ रहा है, समझ में सारा आ गया है। लेकिन इसी Russian Revolution पर पास्ट टेन ईयर फिफ्टीन ईयर में कम से कम आप मान के चलो कि हजार क्वेश्चन पूछ चुके होंगे अकेले और अकेले केवल और केवल Russian Revolution पर। तो हमको ना सभी टॉपिक्स को क्वेश्चन के हिसाब से भी प्रैक्टिस करना है कि उस पर्टिकुलर टॉपिक पर किस किस तरह के क्वेश्चन बने हैं, तभी आपका बेस्ट प्रिपरेशन जॉब के लिए हो पाएगा। आते हैं क्वेश्चन वन पर, who led the Bolshevik party during the Russian Revolution? Vladimir Lenin. Lenin पर मैं आऊं उससे पहले Russian Revolution दिमाग में आते ही Russian Revolution, Lenin, Bolshevik and red, red guards, तीन शब्द एक साथ आपके दिमाग में आना चाहिए। Red, Bolshevik, Lenin, Bolshevik, Lenin, red, एकदम दिमाग में सेट रहे कि लेनिन, बोल्शेविक, रेड, ये तीन आपके दिमाग में सेट रहेगा तो मेजॉरिटी ऑफ द क्वेश्चन आप ज्यादा इजीली क्रैक कर पाओगे कि क्या आंसर होगा। Who led the Bolshevik party during the Russian Revolution? Vladimir Lenin. What was the name of the treaty that ended Russia's involvement in World War One? Treaty of Brest-Litovsk. Brest-Litovsk की संधि उसको कहते हैं, जहां पर रशिया का जो इन्वॉल्वमेंट था वर्ल्ड वॉर वन में उसको उसने एंड किया। And yes, Russia world war one में हार गया था, काफी ज्यादा रशिया में नुकसान हुआ था, इसीलिए राजा के खिलाफ भी लगातार निगेटिव सेंटिमेंट बनता जा रहा था, क्योंकि रिवॉल्यूशन ऐसा नहीं है कि रात में सोचा और सुबह हो गया। रिवॉल्यूशन की पटकथा समझ लो बीस साल पच्चीस साल में लिखाती है कि लगातार आपके देश की अर्थव्यवस्था खराब हो रही है, जो भी सत्ता में लोग बैठे हैं वो खराब अर्थव्यवस्था पर भी एकदम जो है बैक टू बैक गलत फैसले लिए जा रहे हैं, लोहा गर्म है उसको और पीटे जा रहे हो। नाइनटीन हंड्रेड फोर फाइव में भी जो, अ, रशिया जो जापान से हार गया था, वहां पर भी राजा की बदनामी हुई थी। वर्ल्ड वॉर वन में जहां पर सभी लोग चाहते थे कि रशिया वॉर में पार्टिसिपेट ना करे, जार निकोलस टू की इच्छा थी कि भाई पार्टिसिपेट करना, पार्टिसिपेट किए, हार गए, अच्छा खासा पूरा अर्थव्यवस्था को नुकसान हुआ। तो सब एक तो कोढ़, ऊपर से खाज, बैक टू बैक सारा चीज इतना बैकफायर किया कि पूरी जो रोमानोव डायनेस्टी थी, Russian Revolution से पहले जो एक पूरी सत्ता थी, जो एक रजवाड़ा वाली पूरी व्यवस्था चली आ रही थी, वो व्यवस्था ही पूरा उखड़ के खत्म हो गई। क्योंकि आप ये बात समझिए, रिवॉल्यूशन वगैरह किसी देश में आ जाए इतना आसान नहीं है, तो कितनी लंबी उसकी पटकथा लिखी गई रही होगी, किस तरह के खराब खराब फैसले रहे होंगे। और इसीलिए जब मैंने आपको Russian Revolution वाला लेक्चर भी समझाया तो मैंने बताया कि ये कोई पर्टिकुलर डेट नहीं है जहां लोग खड़े हुए और रिवॉल्यूशन हो गया, पूरा एक चरणबद्ध प्रक्रिया है कि आपको समझना पड़ेगा कि अच्छा पहले क्या हुआ, कैसे रशिया जापान में वॉर वगैरह में क्या था, कैसे बोल्शेविक आए, कैसे मेंशेविक आए, कैसे लेनिन आए, रशियन सोशलिस्ट पार्टी के रिगार्डिंग आपको समझना होगा आ, क्या है, आ, क्या कहते हैं कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी, कार्ल मार्क्स वगैरह के रिगार्डिंग जो बातें मैंने आपको Russian Revolution वाले लेक्चर में समझाई थी, उसको देखने के बाद ही इन क्वेश्चंस पर आपको ज्यादा बेहतर पकड़ भी बनेगा और वो एक सीरीज ऑफ इवेंट्स कैसे कैसे हुआ। तो बेसिकली उस लेक्चर को देखने के लिए आप TGT Social Science वाले प्लेलिस्ट में जा सकते हो। तो हम आते हैं, when did the October Revolution take place? 1917। Again October Revolution पर आने से पहले ध्यान दीजिएगा, जैसे इंडिया में होता है ना कि हिंदू कैलेंडर के हिसाब से न्यू ईयर आप मान के चलो कि रामनवमी वगैरह के टाइम पर शुरू होता है, उसी तरह इस्लाम में इस्लामिक कैलेंडर के हिसाब से उनका न्यू ईयर अलग होता है, ठीक है। तो आज पूरी दुनिया ना ग्रेगोरियन कैलेंडर फॉलो करती है, क्रिश्चियन कैलेंडर फॉलो करती है। उसके पहले सभी जगहों पर ना हमेशा रीजनल कैलेंडर फॉलो होता हुआ देखने के लिए मिलता था। तो रशिया में जूलियन कैलेंडर फॉलो होता था, जो कि ग्रेगोरियन कैलेंडर से ट्वेल्व डेज पीछे चलता है। आई मीन ग्रेगोरियन कैलेंडर एक तरह से जूलियन कैलेंडर से ट्वेल्व डेज आगे चलता है। तो मान लो तुमसे कोई कहता है कि फरवरी 1917, तो ग्रेगोरियन कैलेंडर में मान के चलो कि वो बात मार्च 1917 में हो रही है, क्योंकि वो 12 दिन टेक्निकली आगे है। उसी तरह कोई कहे अक्टूबर 1917, तो मान के चलो कि ग्रेगोरियन कैलेंडर में वो नवंबर 1917 में हो रही है। ये जो डेट वाली बात मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं ये आपको याद रखना है, क्योंकि एग्जाम में डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चन कई बार डेट से देखने के लिए मिल जाता है। What was the main slogan of the Bolsheviks during the Russian Revolution? Peace, land and bread, शांति, भूमि और रोटी। And yes, Russian Revolution was more about industrial workers, labourers, peasants. तो समझ सकते हो उनकी डिमांड क्या होंगे कि जो इंडस्ट्रियल वर्कर हैं, लेबर हैं, किसान है, या कह लो बदुआ मजदूर टाइप का किसान समझ लो, वैसा समझ लो, तो वो क्या उनका डिमांड है, एक तरह से शांति, भूमि और रोटी, यही उनकी एक बेसिक डिमांड है। Which of the following was not the cause of Russian Revolution? इसमें से क्या ऐसा है जो Russian Revolution का कारण नहीं है?
तो success in world war one, अभी मैंने बताया ना कि रशिया वर्ल्ड वॉर वन में सक्सेसफुल नहीं था, तो बस नॉट पूछा है ना, तो ऑप्शन सी हो गया success in world war one. Who was the last Tsar of Russia? Tsar Nicholas II. Tsar Nicholas II was the last Tsar. और जार क्या होता है? रसिया में राजा को ना जार कहते थे, ठीक है, स्पेलिंग और प्रोनाउंसिएशन कई बार वो डिफर करता है। तो लास्ट राजा थे जार निकोलस टू, ये उनका परिवार आपको देखने के लिए मिल रहा है। एंड यस, ये काफी ज्यादा इन्फ्लुएंस्ड थे रास्पुतिन नाम के जादूगर से। अब Russian Revolution में रास्पुतिन जादूगर का नाम भी ध्यान रखना है, क्योंकि उसका ना जो रॉयल फैमिली था उस पर बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस था, सो मच सो दैट कि बहुत सारे ऐसे फैसले हुआ करते थे जो रास्पुतिन के कहने पर ये लोग लिए और वो बहुत ज्यादा बैकफायर कर गया, जिससे सत्ता को बहुत नुकसान भी हुआ। एंड हाँ, ये भी कहा जाता है कि जार की वाइफ जो जारीना थी उससे रास्पुतिन के अफेयर की भी बात थी, ये बात भी पब्लिक में लीक हो चुकी थी। इस वजह से भी लोगों में कह लो राजा एक आदर्श की तरह होता है, तो राजा के खिलाफ एक बहुत डिस्कंटेंट डेवलप हो गया था। तो होता है ना कि रिवॉल्यूशन में एकदम जो है ताबूत में आखिरी कील का काम करे हरी छोटी छोटी बात, तो उस तरह का हमें देखने के लिए मिलता है। तो Russian Revolution में रास्पुतिन जादूगर का नाम भी आप ध्यान रखेंगे। अब जादूगर था नहीं था वो क्लेम करता था अपने आप को, ठीक है, बात यह है। Okay, the Russian Revolution of 1917 led to the establishment of which form of government? Socialist state, Samajwadi Raj, socialist government, ठीक है। Russian Revolution was more about socialism. USSR का फुल फॉर्म भी ध्यान रखिएगा, यूनाइटेड सोवियत सोशलिस्ट रिपब्लिक जिसको हम कहते हैं, तो सोशलिस्ट जो वर्ड आ रहा है वो सोशलिज्म से ही आ रहा है। What event is known as Bloody Sunday in Russian history? The massacre of peaceful protesters in 1905. ध्यान दीजिएगा, 1905 से जस्ट पहले 1903-4 में रूसो जापानीज वॉर में रशिया हार चुका था और इनफैक्ट जो पीजेंट वगैरह की हालत थी बहुत खराब चल रही थी, खुद रशिया की इकोनॉमी भी बहुत खराब चल रही थी, लेबरर्स की कंडीशन बहुत खराब चल रही थी। तो ये तमाम लेबर वर्कर्स वगैरह परेशान होकर गए भाई जार के पास कि हो सकता है कि राजा कुछ मदद करे। उल्टा जार ने क्या किया, इन पे गोली चलवा दिया, इसीलिए उसको ब्लडी संडे कहते हैं। तो ये 1905 में हुआ था। तो कहने का सेंस है कि देखो क्रांति आनी है तो पटकथा लिखाई जा रही है, ऐसा ऐसा इवेंट हो रहा है कि जनता में लगातार एकदम सस्टेन डिस्कंटेंट है और नए नए जो लीडर्स उभर रहे हैं और वेस्ट में भी नए नए पॉलिटिकल थॉट्स आ रहे हैं, नए नए राजनीतिक विचारधारा, सोशलिज्म, कम्युनिज्म, ये सब भी बढ़ रहा है। लेनिन वगैरह जैसे लीडर्स भी उभर रहे हैं, कम्युनिज्म की आइडियोलॉजी पर लगातार चर्चा हो रहा है, लोगों को अल्टरनेटिव दिख रहा है कि राजशाही व्यवस्था से भी हटकर कोई व्यवस्था हो सकती है जिसके तहत स्टेट या गवर्नमेंट फंक्शन कर सकती है। तो देखोगे कि रिवॉल्यूशन का रास्ता एकदम क्लियर होता जा रहा है। और 1905 में जार क्या करता है, उन पे गोली चलवा के मरवा देता है। उसके बाद लोगों में और ज्यादा इस बात से गुस्सा रहता है और मौका मिलते ही 10-15 साल में आप देखोगे कि 10-12 साल में रिवॉल्यूशन हो जाता है। The massacre of peaceful protest in 1905। Which party seized power during the October Revolution of 1917? Bolshevik party. अभी मैंने क्या बोला, बॉल्शेविक, लेनिन और रेड तीनों को एक साथ आप जोड़ लोगे। Who was the leader of the Red Army during the Russian Civil War? ध्यान देना, रशियन सिविल वॉर के समय कौन था रेड आर्मी का लीडर? तो भाई यहाँ पर व्लादिमीर लेनिन नहीं होगा, लियोन ट्रॉट्स्की, ठीक है। उस समय थोड़े टाइम के लिए एक गवर्नमेंट वगैरह टाइप का कह लो, उस समय जो लीडर था रेड आर्मी का वो लियोन ट्रॉट्स्की था। ये पॉइंट ध्यान रखिएगा, गलती से आप लेनिन मार्क कर सकते हो, तो Leon Trotsky is the right answer. What was the provisional government? अंतरिम सरकार क्या थी? देखो यार, जब राजा को सत्ता से हटाया गया तो ऐसा नहीं है कि तुम सत्ता से हटाओगे और राजा को एकदम जो है पूरा जो एग्जिस्टिंग व्यवस्था बनी हुई है, राज व्यवस्था बनी हुई है, जो ब्यूरोक्रेट्स है उनको तुम हटाओगे और अगले दिन तुम फटाक से नया गवर्नमेंट बना दोगे, ऐसा नहीं होगा। एक interim government, temporary government type का अरेंजमेंट किया जाता है। तो what was the provisional government? A temporary government formed after the abdication of Tsar Nicholas II. जब जार निकोलस टू सत्ता से हट जाता है तो उसके बाद कुछ समय के लिए एक टेम्परेरी गवर्नमेंट बनाया जाता है, तो उसी के रिगार्डिंग प्रोविजनल गवर्नमेंट या इंटरिम गवर्नमेंट बात किया गया है। What was the purpose of Cheka? तो चेका क्या है? एक तरह का आ, कह लो कि सीक्रेट पुलिस टाइप का था बॉल्शेविक्स के। जो ये बॉल्शेविक्स थे, बॉल्शेविक्स के लीडर थे, जो रेड आर्मी थी, जो इसको सिंबलाइज करते थे, उनका एक सीक्रेट पुलिस था, एक तरह से कह लो उन सबका खुफिया विभाग था। जो भी रेड रिवॉल्यूशन को, जो भी बॉल्शेविक्स के मूवमेंट को कह लो काउंटर करने की कोशिश करता था या डीरेल करने की कोशिश करता था, तो इनका चेका करके ना एक सीक्रेट खुफिया पुलिस हुआ करती थी, या कह लो स्पाई कह लो एजेंट टाइप के, जो चुपके से जाते थे और सामने वाले के लीडर को मार के हत्या कर दिया। तो इस तरह का चीज हमको देखने के लिए मिलता है। तो what was the purpose of Cheka? To suppress counter revolutionaries. अब रिवॉल्यूशनरी कौन है? बॉल्शेविक्स, रेड, ये रिवॉल्यूशन कर रहे हैं, तो चेका क्या कर रहे हैं? उन लोगों को सप्रेस कर रहे हैं जो लोग रिवॉल्यूशनरीज को काउंटर कर रहे हैं, इसीलिए लिखा हुआ है to suppress counter revolutionaries. Which ideology influence the Bolsheviks? Very clear, socialism, socialism option number B, समाजवाद के रिगार्डिंग बात हो रहा है। What was the main objective of new economic policy? देखो भाई, जब जार निकोलस टू की सत्ता गई तो अर्थव्यवस्था का नियम अगले दिन से फटाक से नहीं चेंज हो जाएगा, व्यवस्थाएँ बहुत सारी पुरानी ही चली आ रही हैं। तो इन्होंने क्या नोटिस किया कि यार हर जगह पर, जैसे सोशलिज्म के आइडियोलॉजी में क्या होता है ना कि गवर्नमेंट पूरा जो है, जो रिसोर्स है, लैंड है, सब चीज को गवर्नमेंट कंट्रोल करती है। तो इन्होंने क्या कहा कि यार अगर हर चीज जो है गवर्नमेंट ही कंट्रोल करेगी तो बहुत सारे ऐसे भी जगह हैं जहाँ पर प्राइवेट वर्कर, प्राइवेट एंटरप्राइज की जरूरत है, थोड़ा सा प्राइवेटली भी बिजनेस मेंटेन रहे। तो न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी में इन्होंने थोड़ा सा चेंज किया कि पार्शियली जो है प्राइवेट एंटरप्राइज का सिस्टम शुरू किया कि थोड़ा सा प्राइवेट प्रॉपर्टी वाली व्यवस्था भी रहे, ठीक है। तो partial reintroduction of private enterprise. Who are the kulaks? अब देखो यार, किसान फार्मर के रिगार्डिंग बात हो रही है, लेकिन उसी फार्मर में बहुत सारे ऐसे किसान भी होते हैं जिनके पास जमीनें बहुत बड़ी होती है, जिनको हम जमींदार कहते हैं। तो उस समय रशिया में क्या कुलाक कौन है? जो रिच फार्मर है, जो धनी किसान है रशिया में, उनको कुलाक कहा जा रहा है। What was the क्रोन्सडेन रिवेलियन, क्रोन्सडेन रिवेलियन क्या था? A rebellion by soldiers against Bolshevik regime. देखो यार, ऐसा नहीं है कि आज तुम राजा को मार दिए तो राजा के जितने भी चाहने वाले हैं सब खत्म हो गए। पुरानी व्यवस्था में तमाम ब्यूरोक्रेसी के लोग बैठे हैं, जो एरिस्टोक्रेटिक क्लास है, जो प्रीस्टली क्लास है, जो राजा को सत्ता चलाने में या कह लो वो सब मिल के जो सत्ता चला रहे थे, उनको कहीं ना तो कहीं उनकी लॉयल्टी राजा के प्रति थी, उस सत्ता के प्रति थी, उस रोमानोव डायनेस्टी के प्रति थी, उस क्राउन के प्रति थी। तो कहने का सेंस है कि आर्मी में भी तमाम ऐसे लोग हैं जो एकदम जो है कह लो कि जो एग्जिस्टिंग व्यवस्था थी, राज व्यवस्था थी, उसको लेकर जो है डेडिकेटेड थे या उसको लेकर अपना ओबीडियंस या लॉयल्टी शो करते थे। तो कई जगह ऐसा रेबिलियन भी हुआ जहाँ पर जो है बोल्शेविक के अगेंस्ट जो है लोग खड़े हुए। तो अ रिबेलियन बाय सोल्जर्स, जो एक तरह से कह लीजिए कि, अ, जो सैनिकों का विद्रोह था बोल्शेविक्स के खिलाफ, उसको हम जो है, अ, अ, क्रोनग्रेंस रिबेलियन में कैलकुलेट करते हैं। प्रोनाउंसिएशन माइंड करिए क्योंकि रशियन वर्ड्स हैं, ठीक है। तो a rebellion by soldiers against Bolshevik regime. The Soviets were originally, Soviets कौन थे? स्थानीय परिषदें जो थी, local council of workers and soldiers. Soviets कौन थे? वर्कर्स। सोवियत्स कौन थे? वर्कर्स एंड सोल्जर्स का जो लोकल काउंसिल था, बेसिकली आम जनता और जो उनके काउंसिल थे, जो उनकी परिषद हुआ करती थी, उनका रिप्रेजेंटेशन जो करते थे, उनके रिगार्डिंग बात हो रही है कि Soviets. What was the significance of Winter Palace in the Russian Revolution? Winter Palace का क्या सिग्निफिकेंस था? समझ लीजिए कि पूरा जो राजशाही व्यवस्था थी, जो जार निकोलस टू है या जहाँ से फरमान जारी होता था, या ऐसा कह लो कि भारत में जैसे लाल किले का जो सिग्निफिकेंस था एक जमाने में सत्ता को चलाने में, उसी तरह से समझ लो कि विंटर पैलेस था रशिया में। तो what was the significance of Winter Palace in the Russian Revolution? It was the site of provisional government overthrow. कहने का सेंस है पुराने समय में कोई हल-, हमला हुआ और कह लो कि लाल किले को पूरा तहस नहस कर दिया जाए, जो भी, अ, जो वहाँ राजा है उसे मार दिया जाए, लाल किले को तोड़ दिया जाए, तो एक तरह से क्या होगा, एक तरह से पूरे कंट्री में सिंबलाइज, अ, सिंबॉलिक तौर से मैसेज चला जाएगा कि हाँ वो पुरानी सत्ता नहीं रही। तो it was the site of provisional government's overthrow, या अंतरिम सरकार को उखाड़ फेंकने का स्थान था। Which major event took place on 25th October 1917 according to the Julian calendar? The October Revolution, अक्टूबर क्रांति के रिगार्डिंग बात हो रही है। वो जो Russian Revolution वाला मेरा लेक्चर है उसमें डिटेल में मैंने इस बात को समझाया है। अक्टूबर रिवॉल्यूशन के बारे में बात हो रहा है। Who succeeded Lenin as the leader of the Soviet Union? Lenin के बाद कौन आया? जोसेफ स्टालिन आया। इनका भी चेहरा देख के पहचान लो भाई, पहचानते रहो कि स्टालिन ऐसे दिखते हैं, ठीक है। एंड हाँ, अब तक आपको लेनिन का चेहरा पता होना चाहिए। जो मेरा Russian Revolution वाला लेक्चर है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स नीचे कमेंट में डाल दूँगा, उसमें लेनिन वगैरह का भी चेहरा देख के पहचानते रहो। What was the Red Terror? A campaign against political opponents by the Bolshevik. Red Terror क्या है? रेड लेनिन, बोल्शेविक, ये तीनों एक ही है। तो रेड टेरर क्या होगा? रेड का टेरर, रेड का टेरर, रेड टेरर मतलब कि वो जो रेड है, जो बोल्शेविक है, जो लेनिन है, उनसे एक फियर क्रिएट हो रहा है। तो a campaign against political opponents of the Bolshevik. तो रेड टेरर क्या, रेड टेरर क्या हो रहा है? जो भी लोग राजनीतिक रूप से बोल्शेविक्स का विरोध कर रहे हैं उनको काउंटर करने के लिए रेड वाले रोकने की कोशिश कर रहे हैं, तो वही रेड टेरर। एकदम समझ रहे हो, बंदूक के दम पर, तलवार के दम पर, एकदम उस तरह से था। Campaign against political opponents by the Bolshevik, Bolshevik द्वारा राजनीतिक विरोधियों के खिलाफ अभियान। What was war communism? A policy to nationalise industries and requisition grain. देखो वॉर कम्युनिज्म के रिगार्डिंग क्या कहा जा रहा है, देखिए क्या लिखा हुआ, नेशनलाइज इंडस्ट्रीज। क्या होता था ना इसके पहले जो है, जैसे मान लो कोई प्राइवेट फैक्ट्री है या इंडस्ट्री है या क्या लो कोई बहुत बड़ा जमींदार है जिसने अच्छा खासा जो है खेती वगैरह करके बहुत सारे फसलों को अपने पास रख रखा है, होल्ड कर रखा है, जिस तरह से आप बात को समझिए। तो है क्या कि जब कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी आएगी ना तो वो सारा कुछ स्टेट का हो जाएगा, गवर्नमेंट का हो जाएगा, सब कुछ गवर्नमेंट कंट्रोल करेगी, सब नेशनलाइज हो जाएगा, मतलब सरकार कंट्रोल करेगी। उस नेशनलाइजेशन का मतलब यही है। तो इसी को वॉर कम्युनिज्म कहा जा रहा है, उसका सिंबल जैसा कि आप देख पा रहे हो। तो इसमें क्या कहा जा रहा है कि जो भी इंडस्ट्रीज हैं और जो भी रिक्विजिशन ग्रेन्स वगैरह उसको नेशनलाइज कर दिया जाएगा। What role did Rasputin play in the Russian monarchy? Rasputin का क्या रोल था भाई? तो इनका आध्यात्मिक सलाहकार था, spiritual adviser to the royal family. And Rasputin का चेहरा देख के देखो लग ही रहा है भाई जादूगर टाइप का शकल बनाया हुआ है। खैर, which group was primarily targeted during the Russian civil war? Russian civil war में कौन सा ग्रुप था जो टारगेट हो रहा था? यार देखो, एक तो हो गई रेड आर्मी, दूसरा क्या था? White, white army. White army में लोग कौन है? जो मैंने बताया, जो पुरानी राज व्यवस्था चली आ रही है, जो पुरानी एरिस्टोक्रेटिक क्लास है, जो पुरानी ब्यूरोक्रेटिक क्लास है, जो पुरानी प्रीस्टली क्लास है, जो राजा के साथ सब मिलकर सत्ता चला रहे हैं, जो पुरानी व्यवस्था को वापस से इंप्लीमेंट करना चाहते हैं, वो सब व्हाइट आर्मी में आ रहे थे एक तरह से, और रेड आर्मी में जो बोल्शेविक वाले थे वो आ रहे थे। तो Russian Revolution में किसको टारगेट किया जा रहा था? व्हाइट आर्मी वालों को टारगेट किया जा रहा था। भाई कौन विरोध करेगा? जो पुरानी सत्ता वगैरह में थे उनको ही भाई रोकना था, तो व्हाइट आर्मी को रोकने के लिए रेड आर्मी जो है एक तरह से काउंटर कर रही थी। तो बेसिकली जो क्वेश्चन है कि what which group was primarily targeted during the Russian civil war में किसको टारगेट किया जा रहा था, तो it was white army that was being targeted, ठीक है, जिनको मारा जा रहा था, हमला किया जा रहा था जिनपे रेड आर्मी द्वारा। What was the outcome of the Russian civil war? Russian civil war का आउटकम क्या था? बोल्शेविक्स जीत गए, रेड लेनिन बोल्शेविक जीत गए, victory for the Bolsheviks. Next question, what was the primary purpose of Comintern? देखो, रशिया एक पहला कंट्री था जहाँ कार्ल मार्क्स की जो कम्युनिज्म वाली आइडियोलॉजी थी, जिसने पहली बार ग्राउंड पे शेप लिया, किताब से कोई आइडिया उतर कर पहली बार जो है प्रैक्टिकल एप्लीकेशन में देखने के लिए मिला था। तो ये मान लो रशिया में ये आइडियोलॉजी इंप्लीमेंट हुआ तो रशिया क्या चाहेगा? इसी तरह का विचारधारा पूरे दुनिया में फैले, क्योंकि रशिया से ये विचारधारा अगर शुरू हुआ रहेगा तो रशिया का हेजेमनी, रशिया का प्रभुत्व हर जगह बरकरार रहेगा। तो क्या था उस समय, क्या था ना, कॉमिंटर्न करके एक तरह से इंटरनेशनल एक ग्रुप टाइप का बना दिया गया था कि जहाँ पर भी कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी को लेकर, जहाँ पर भी तरह से लाल सलाम को लेकर, कम्युनिज्म को लेकर, जहाँ पर भी लोग खड़े हों, ऐसे ग्रुप्स को ये लोग सपोर्ट प्रोवाइड करें बाहर से कि पुरानी व्यवस्था को उखाड़ फेंका जाए। तो what was primary person purpose of Comintern? To promote international communist revolution, की पूरे दुनिया में जो कम्युनिज्म की आइडियोलॉजी है उसको प्रमोट किया जाए, जैसा कि आप ये इमेज देख पा रहे हो। Who wrote what is to be done outlining the revolutionary tactics? किसने लिखा था? व्लादिमीर लेनिन की बुक है, व्लादिमीर लेनिन की बुक है, जिन्होंने बताया था what is to be done outlining revolutionary tactics. फिर ये क्वेश्चन तो एनवीएस में ही आया था। Today many consider the February revolution took place on twelfth March. आज बहुत लोग मानते हैं कि फरवरी रिवॉल्यूशन मार्च में होता। अब नाम से क्लियर है, फरवरी रिवॉल्यूशन तो फरवरी में होना चाहिए तो मार्च में क्यों हो रहा है? जूलियन कैलेंडर के हिसाब से ना, ये कैलेंडर तो बाद में आया बारह March. And the October revolution took place on the seventh of November. Why so? Why so? जैसा कि मैंने बोला ग्रेगोरियन कैलेंडर जो है टेक्निकली पूरे रशिया में जो एक फरवरी 1918 से लागू हो गया था और ये जूलियन कैलेंडर से 12 दिन आगे चलता है। तो Russia followed the Julian calendar until first February 1918 and then change the Gregorian calendar. बिल्कुल सही है। ग्रेगोरियन डेट्स are 23 days ahead of the Julian date. नहीं, today the Gregorian calendar is followed everywhere. Yes, इसीलिए तो एक जनवरी को न्यू ईयर मनाते हैं पूरी दुनिया में। तो Gregorian dates are 3 days ahead of the Julian, 13 days ahead of the Julian calendar. Yes, option number C right है। Only A, C and D are true. और हाँ, इसमें कुछ ऑप्शंस पढ़ के भी आप फिगर आउट कर सकते हो, जैसे कि जैसे देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, एक चीज Gregorian calendar is followed everywhere, तो ऑप्शन नंबर सी तो बिल्कुल सही है, तो वन वाला तो ऐसा ही कट हो जाएगा। तो कई बार आप ऑप्शन से भी फिल्टर आउट कर सकते हो, फिर देख सकते हो कि दो में या तीन में कौन सा बेस्ट आपको सेट बैठ रहा है। Next question, which among the following is true in the context of the global influence of the Russian Revolution and the USSR? भैया क्या Russian Revolution को लेकर एक पूरे ग्लोबल कंटेक्स्ट में एक बात क्या बिल्कुल तर, मतलब रूप से संपूर्ण रूप से सेट सेट बैठती है? देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ये बात आइडियोलॉजी की है, ये बात विचारधारा की है, ये बात सोच की है। उस जमाने में जब पूरी दुनिया जो है राजा वगैरह सभी जगह होते थे, रूल करते थे, वहाँ पर एक ऐसी विचारधारा जहाँ कहा जा रहा है कि श्रमिक राज्य की संभावना ने दुनिया भर में लोगों की कल्पनाओं को जगा दिया। The possibility of workers state fired people's imagination across the world. कि भैया समझ रहे हो, लेनिन क्या कहते थे अपने आप को? डिक्टेटर, डिक्टेटर ऑफ प्रोलेटेरिएट कहते थे। मतलब जो वर्कर्स हैं उनके बिहाफ पर मैं डिक्टेटर हूँ और एक तरह से मैं रूल कर रहा हूँ, वर्कर ही रूल कर रहे हैं। तो वर्कर्स को लगा कि अच्छा they can also be king, वो भी राजा बन सकते हैं, वो भी सत्ता को कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये एक विचारधारा थी जो पूरी दुनिया में फैली कि अच्छा बिना राजा के भी वर्कर्स का स्टेट हो सकता है, इसलिए Russian Revolution का बहुत इंपॉर्टेंस है। और इसीलिए Russian Revolution को अपने आप में ट्रू रिवॉल्यूशन भी कहा जाता है, क्योंकि वाकई में जो लोग आम लोग थे, पावर और सत्ता उनके पास आ गई थी। Next question, which of the following is an odd one in the steps taken by Bolshevik government towards establishment of socialist सोसाइटी ध्यान दीजिएगा, जब गवर्नमेंट हर चीज कंट्रोल करेगी तो केंद्रीकृत होगा हर चीज, सारी चीजों को सेंट्रलाइज होगा। तो डिसेंट्रलाइज प्लानिंग वाज इंट्रोड्यूस्ड, ये ऑप्शन गलत होना चाहिए। तो ऑड वन कौन सा है? डिसेंट्रलाइज प्लानिंग वाज इंट्रोड्यूस्ड। बाकी आप Delhi Bytes के ऐप में जा सकते हैं, TGT Social Science का one of the best notes purchase कर सकते हैं, KVS, EMRS, D triple S B, NVS, कोई सा भी आप एग्जाम दे रहे हो, one of the best notes मिल जाएगा इन एग्जाम्स के प्रिपरेशन के लिए आपको, जहां पर आपको सोशल स्टडीज, पॉलिटी वगैरह का, हिस्ट्री वगैरह के सभी टॉपिक्स एकदम सिलेबस के हिसाब से, चाहे डी ट्रिपल एस बी का एग्जाम दीजिए, चाहे केवीएस, एनवीएस, ईएमआरएस, सभी जगह पर ये टॉपिक्स आपको कवर होता हुआ देखने के लिए मिलेंगे। At very low and affordable price आपको ये सारा नोट्स वगैरह देखने के लिए मिल जाएगा, जहां पर social science complete as a subject पूरा पूरा जो है कवर किया गया है। जियोग्राफी का भी नोट जो है, इंडियन जियोग्राफी, वर्ल्ड जियोग्राफी वगैरह सभी पर्सपेक्टिव से कवर किया गया है। In fact so much so that कि टीचिंग एप्टीट्यूड तरह प्रोवाइड कर दिया गया है कि उससे भी कोई क्वेश्चन आए तो आप पूरा पूरा अटेम्प्ट कर पाओ। बाकी के सभी सोशल मीडिया हैंडल्स के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं, do join them, God bless you, best wishes. And हाँ, नीचे कमेंट बॉक्स में एक व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दे रखा है, गवर्नमेंट जॉब के सभी अपडेट के लिए उस व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। God bless you, best wishes.